आंदोलन लोक तंतर की खूबसूरती होती हैं वहीं आज पिलानी में कुछ यूवा साथी इकठा हुए हैं एक एतियासिक रैली के रूप में एक आंदोलन यहां से रावाना हो रहा है पिलानी में नगर पालिका के सामने से एक रैली आयोजित की जा रही है हम इन्ही यूवा साथियों से जानेंगे यह रैली क्यों आविजित की जा रही है और इसका उदेश्य क्या है के सामने रखेंगे देखना यह है कि सरकार इनकी बात को कितना मानती है और कितना जल्दी इस पर काम होता है लेकिन और आंदोलन के रास्ते से ही आपकी समस्चाओं का समाधान होता है क्योंकि सरकारों के यहां खुलने के लिए अंदोलन करना जरूरी होता है और यह साइक्ल रैली यहां से निकल चुकी है इस वक्त बड़ चोक से बजार से होते हुए बगत सिंग सरकिल से होते हुए यह पिलानी से यहां से निकलेंगे उसके बाद चेडा करके यह आगी की तरफ बढ़ेंगे तो आप देख पा रहे हैं कि यहां पर यह रैली निकल चुकी है आगे तक यह रैली जैपुर तक जाने वाली है पिलानी से पर यह कठा हुए उसका क्या उदेशे है अब तोड़ा इस रैली के बारे में हम जानना चाहेंगे हमारा मैन मुख्य उदेशे है पिलानी में युवाओं के लिए सरकारी खेल मदान नहीं है देश के आजादी के बाद से लेकर अब तक यहां कोई खेल मदान नहीं है और यहां के जो युवाँ है दूसरे जो शिक्षन संस्थान है उनके उपर आशिरित रहते हैं खेल मदान के लिए हम मुख्य मंतरी एसो गलोजी से अपनी मांग लेकर जा रहे हैं युवाओं के साथ साइकल रेली लेकर और अपनी मांग रखेंगे के हमें भी यहां खेल मदान दिया जाए इसका रोड मेप क्या रहेगा अंदोलन का आपका जो रेली है पिलानी से निकलेगी थोड़ा सा उसके बारे में विस्तार से जाना चाहेंगे बिल्कुल हम यहां पिलानी से निकल कर और चिडाव पहुंचेंगे चिडावस से बगड होते हुए जूझनू जाएंगे जूझनू में हमें दोफ़र का खाना खाकर और फिर नवलगड होते हुए शिकर पहुंचेंगे शिकर हमारा रात्री विस्ताराम रहेगा और रात्री विस्ताराम करके सुबह उठकर हम दुबारा जपूर की तरफ कुछ करेंगे और रिंगस में हमारा दोफ़र का खाना होगा और टाट्या वास है वहाँ से हम रात्री विस्ताराम करके सुबह जपूर से मावस की तरफ कुछ करेंगे राज्यस्तर पर ये आंदोलन लेके चा रहे हैं आपनी मांग को लेकर जा रहे हैं तो आपने जिलास तर पर भी ये मांग अपनी रखी थी क्या सर? बिल्कुल हमने ऐसी मांग पहले भी रखी है और हमारे जो पूर के उन्होंने भी ये ची मांग रखी है हमने HDM को और क्लेक्टर साब को और मुख्यमंत्री को और ख्यल मंत्री को भी पहले भी घ्यापन दे चुके हैं। और चुकि हमारे घ्यापनों का भी कोई निस्तारन होा नहीं है। तो हमने ये तैग किया युवाओं के साथ कि डारेक्ट हम सीएम साब से ही हम अपनी गवार लगाएंगे अपना ग्यापन देंगे और हम आसाइन नहीं रखते हैं पूर्ण विश्वास है कि गैलोज साब हमारी इस बात को दरकनार नेक करके और पिलानी को युवाओं के उनके सामने अभी किस परकार की समस्था आ रही है और वह सरकार से उनकी क्या क्या मांगया है कि लिए जी हम आज पिलानी से जैपुर शैकल रेली के लिए आज निकल रहे हैं लेकिन हम यह देख सकते हैं कि अजाधी की जितने भी 75 साल हुए हैं वहां से आज तक पिलानी मे सब्सक्राइब और उसे खेल मैदान की मांग पूरी कर सकेंगे तो और भी हमारे साथ खिलाडी है और उनसे जानेंगे अभी तक उनके सामने क्या-क्या समश्या आई है ग्राउंड ने होने की विजए से और यहां से आदिसे परसन भी हुँँब निकले है और गोल्ल मैड्लिस्ट भी राजस्तर पर गोल्ल मैड्लिस्ट गोल्लिस्ट निकले है तो आप लिए से जांते हैं थोड़ा कुछ और इसके बारे में जिसर पिलानी भीदानसवा पिलानी च्छथर पिलानी क्या सपास ओंडाह local काउट को ская पे यहां पर सुनाइन की प्रीं के तो यह बहुत भाय है जो है पर आर्मी में खूब-सारे दियों अब इस्पवर्स्वाइब की वह सता होरे एक साइंट की जी एक साट कि स्पोर्ट को सपोर्ट करो दूसरी साइड यहां पर इतना आउटपुट अच्छ है इतना अच्छा जांक का मतब रिजल्ट है वहां पर स्टेडियम होना अच्छी है वहां पर एक ग्राउंड भी नहीं है तो जो मुल भूछ सुविदाएं हैं खिलाडियों के लिए बेसिक स पर यह जैसे तैसे त्यारी करके और गोल्ड मैडल भी लेके आते हैं लेकिन वह बेसिक सुविदाएं इनको नहीं दी जा रहे है तो खेल में देश आगे कैसे बढ़ेगा यहीं चिंता का विशा है और सरकारों को इस पर तुरंत ध्यान देना चाहिए और इसका समाधान न अब आज का दिन मैं यह कह सकता हूँ बहुत ही है कि नाया वेतियास एक दिन रहेगा और युवाओं का सही समय पे सही कड़म है जैसे कि आपको पता है कि प्लानी में आज की अधर box ऑस तक छी हो हैशी सरकारी मैदान नहीं है सरकारी स्टीडियम नहीं है लेकिन मैं बताना चाहूँगा अभी माने नियुक गैलोथ साब ने एक नई खेल निती बनाई है उसके तहित हर तैसील एड़कॉाटर पे हर पंचाएड एड़कॉाटर पे हर नगरपाली का छेत्र में जो है निश्चिंद होके जाएं और मैं समझता हूँ कि सरकार की तरफ से आस्वा से नहीं ही नहीं और खेल स्टिडे में हमारा जरूर मंजूर होगा ये आज जो पिलानी में मांग रखी है ये जायज मांग है और हकीकत है कि पिलानी की परतिबाएं निकर नहीं पाती बिना कोई खेल का मैदान नहीं है तो ये जायज इनकी मांग है और उच्छा है इसका रिजल्ट भी मिलेगा क्यों पोजिटिव कदम को हमेशा परमात्मा का सारा मिलता है तो मैं आशा करता हूँ और विश्वास भी है कि मुखे मंदरी साब इनकी बात सुनेगे और जल्दी पिलानी को स्टेडियम मिलेगा और हमारी पिलानी की परतिबाएं दिनों दिन जो स्पोर्ट्स में आगे बढ़ेंगी खेल मैदान के लिए आंदोलन करना पढ़ रहा है युवाओं को आपके इस आंदोलन के बारे में हम थोड़ा जाना चाहेंगे और भी हमें छोटी-छोटी मूल बूट चीजों के लिए आंदोलन करना पढ़ रहा है सरकार को इस पे सोचना चाहिए और सर्मना के सरकार के ल लेके जो भी कतम होते हैं वो मोजुदा सरकार नहीं उठा रही है तो यह चोटी-चोटी चीजे हम कह देते हैं लेकिन इन युवाओं के लिए बहुत बड़ी चीज है तो इसके लिए आंदोलन करना पड़ रहा है यह ग्राउंड इस पिलानी के लिए प्राइमरी नीड आती है इन यूद के लिए तो उसके लिए हम यह अंदोलन कर रहे हैं सरकार के तरफ से सामने आते हैं बात कि हमारे पास जगह नहीं है और वह जैसे पिछली बार भी विधायक जब बाय थे वह पॉलिटेक्निक कॉलेज पिलानी को दोई दिया गया था लेकिन कह रहे थे कि जग अधिगरण कर लेती है इस तरीका कर लेती लेकिन जब जरूत की चीजों के लिए जब यूद अपनी मांगों को लेकर के जब जमीन चाहता है इनसे तो उनके लिए इनके पास जगह नहीं है अगर माली जी आप थोड़ा सा गोर फरमाएंगे तो आसपास के हर ग्रामिंड चेतर के अंदर नगरपाली का चेतर के अंदर एक ग्राउंड है फिका पिलानी चेतर को नहीं मिला जब कि ऐसा नहीं है जब यह अपने विशलेशन के लिए थोड़ा ज्यान देंगे ना तो उनको जगह भी मिलेगी ग्राउंड मिलेगा हम बताएंगे कि जगह का है रमें ग्राउंड का देना है लेकिन उस तरफ एक कदम तो बढ़ाएं हम बताएंगे कि भी ग्राउंड कहां मिल सकते हैं